Audio Jungle.
दोस्तों, आज जिस तरह से corona महामारी राक्षस की तरह पूरी दुनिया को निगलना चाह रही है, उससे बचने का एक ही मात्र उपाय है सावधानी, साफ सफाई। खुद को व परिवार को बचाने के लिए होम आइसोलेशन अर्थात अपने घर पर ही रहकर आप स्वयं और समाज एवं देश को बचा सकते हैं। mahabharat के युद्ध में अपने पिता द्रोणाचार्य के धोखे से मारे जाने पर अश्वत्थामा बहुत क्रोधित हो गए। उन्होंने पांडव सेना पर एक बहुत ही भयानक अस्त्र नारायण अस्त्र का प्रयोग किया। इसका कोई भी प्रतिकार नहीं कर सकता था। यह जिन लोगों के हाथ में हथियार हो और लड़ने के लिए कोशिश करता दिखे, उस पर अग्नि बरसाता हुआ और तुरंत उसे नष्ट कर देता था। भगवान श्री कृष्ण जी ने सेना को अपने अपने अस्त्र शस्त्र छोड़कर चुपचाप हाथ जोड़कर खड़े रहने का और प्रकृति के शरण में जाने का आदेश दिया और कहा, मन में युद्ध करने का विचार भी न लाए, यह उन्हें भी पहचान कर नष्ट कर देता है। नारायण अस्त्र धीरे धीरे अपना समय समाप्त होने पर शांत हो गया। इस तरह पांडव सेना की रक्षा हो गई। इस कथा प्रसंग का औचित्य समझे। हर जगह लड़ाई सफल नहीं होती। प्रकृति के प्रकोप से बचने के लिए हमें भी कुछ समय के लिए सारे काम छोड़कर चुपचाप हाथ जोड़कर मन में सुविचार रखकर एक जगह ठहर जाना चाहिए। अपने घरों में परिवार के साथ ईश्वर, अल्लाह, परम पुरुष या अपने इष्ट से प्रार्थना और शांति की अपील करें, तभी हम इसके कहर से बचे रह पाएंगे। ये corona भी अपनी समयावधि पूरी करके शांत हो जाएगा। आप हम में से कोई भी corona से इन्फेक्टेड हुआ तो ऐसा होते ही तुरंत उसमें बीमारी के लक्षण नहीं दिखेंगे। उसे खुद भी महसूस नहीं होगा कि उसे कोई परेशानी है या वायरस का इन्फेक्शन हो गया है, परंतु उससे अन्य व्यक्ति में इन्फेक्शन ट्रांसमिट हो सकता है। वायरस से इन्फेक्ट होने के चौदह दिन बाद तक भी कभी-कभी लक्षण आ सकते हैं। इसलिए आप और हम स्वस्थ लगने वाले व्यक्ति के साथ बैठे हों तब भी हो सकता है वह इंक्यूबेशन पीरियड में हो। ऐसे में हो सकता है हम कोई इन्फेक्शन अपने साथ ले आए और अपने परिवार के सदस्यों या अपने मित्रों को दे आए।
यह हमें भी पता तब चलेगा जब बीमारी के लक्षण दिखने लगेंगे। मैं किसी पैथी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन कोई कितने ही दावे करे, यह सच है कि कोविड 19 का इलाज नहीं है। जो कह रहा है उसके पास इलाज है, वह सफ़ेद झूठ बोल रहा है। जिस दिन बीमारी दिखेगी उस दिन उस व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता और वायरस की बीमार करने की क्षमता तथा उसके फेफड़ों, हार्ट, गुर्दे जैसे अंगों का सामर्थ्य तय करेगा कि वह जिंदा बचेगा या नहीं। इसलिए यह दुस्साहस दिखाने वाले लोग अपने ही घर के वृद्ध लोगों के हत्यारे साबित होंगे, जिनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर हो गई है। घबराने की आवश्यकता नहीं है, पर अनावश्यक झुंड घूमना मिलना कुछ दिनों के लिए बंद कीजिए। केवल ये दूरियां ही बचा सकती है। मास्क, ग्लव्स, सैनिटाइजर कोई भी प्रोएक्टिव नहीं है, सिर्फ सहायक हो सकते हैं। हम जाति, धर्म, राज्य, राजनीति, पार्टी और शेखी बघारने के लिए नियमों को तोड़ने में आनंदित होते हैं। स्कूल, कॉलेज, ट्रेन, मॉल, मंदिर सब धीरे धीरे बंद हो रहे हैं, लेकिन कुछ राक्षसी मानसिकता के लोग जो इसे गंभीरता से नहीं समझना चाहते, वे खुद भी मरेंगे और दूसरों को भी मरवाएंगे। मेरा विनम्र आग्रह है कि सरकार के आदेश का पालन करें, हाथ साफ करें, बार बार किसी से हाथ ना मिलाएं, एक मीटर की दूरी से बात करें, कुछ अंदेशा हो तो चिकित्सक को दिखाएं, वरना जिस दिन मजाक बनाने वालों की माँ, बाप, पत्नी, बेटा, बेटी या कोई और इसकी चपेट में आया, उस दिन सारी मजाक धरी की धरी रह जाएगी। अपनी चिंता नहीं भी करते हो पर अपनों की चिंता कीजिए। आपको जिन्होंने जीवन दिया है उन्हें मौत मत दीजिए। अभी भी वक्त है, सावधान हो जाइए। धन्यवाद। दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें।